Hello, welcome to creation world family. इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Pollination, जो कि बहुत ही एग्जाम के व्यू से इम्पोर्टेंट और साथ में इजी लेसन है। बोले तो ये आपके लिए अल्ट्रा इम्पोर्टेंट लेसन है। तो इस लेक्चर में हम लोग मेनली डिस्कस करने वाले हैं जिस पॉइंट के बारे में, वो कुछ इस प्रकार से है कि Pollination करने वाले हैं, फिर then type of pollination and last topic जो होगा वो होगा एजेंट ऑफ Pollination। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर डिफिनेशन Pollination का है, क्वेश्चन आएगा किस प्रकार से कि what is Pollination या what do you mean by Pollination। लिखा हुआ है the process in which pollen grain are transfer from anther to the stigma. तो की टर्म को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। पोलन ग्रेन है, एंथर है और स्टिग्मा है। तो सबसे पहले एंथर और स्टिग्मा को आप समझें। यहाँ पर देखिए एक flowering plants है, ठीक है, और एक इसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, ये वाले पार्ट जो येलो वाला पार्ट है वो हो जाता है आपका एंथर हो जाता है। यहाँ पर देखिए एंथर है, ठीक, और जस्ट इसके नीचे वाला जो पार्ट है उसको हम लोग फिलामेंट बोलते हैं। एंथर और फिलामेंट मिलकर क्या बनाते हैं, स्टामेन, जिसको कि क्या बोला जाता है, male reproductive part of flower, male reproductive part of flower. और यहाँ पर देखिए stigma, style and ovary combine करके क्या कहलाते हैं, पिस्टिल या female reproductive part of flower. तो अभी जस्ट हम लोग जो डिफिनेशन पढ़े हैं फ्रेंड्स, तो डिफिनेशन में क्या था कि transfer of pollen grain. Pollen grain क्या होता है, तो येलो पाउडर लाइक सब्सटेंस जो होता है एंथर के द्वारा रिलीज किया जाता है। क्या, एंथर के द्वारा ये रिलीज होता है यहाँ पर pollen powder like substance yellow in colour. और इसी का ट्रांसफर क्या होता है, ऐसे ऐसे यहाँ से लेकर एंथर टू स्टिग्मा, और एंथर से लेकर स्टिग्मा तक जो ट्रांसफर होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Pollination। और उन अब जैसे ही ये ट्रांसफर होता है ये डिफरेंट मीडियम के द्वारा हो सकते हैं। हो सकता है कि सेम फ्लावर का सेम स्पीसीज में हो जाए, ये फ्लावर है सपोज, तो इसी फ्लावर के एंथर से इस स्टिग्मा तक आ जाए, या हो सकता है कि आपका इसका इस एंथर से किसी दूसरे फ्लावर पर चला जाए, वो भी सेम स्पीसीज का हो, ये इसी प्लांट का। या हो सकता है मे बी कि इस फ्लावर का किसी और प्लांट के फ्लावर पर चला जाए बट वो सेम स्पीसीज का हो। उसके बेसिस पर Pollination को दो भागों में कैटेगराइज किया गया है। तो देखते हैं, देखिए यहाँ पर कुछ प्रकार से कि type of pollination। Type of pollination क्या होते हैं, एक होता है सेल्फ Pollination और एक होता है cross pollination। One by one करके मेनली हम लोग डिस्कस करते हैं सेल्फ Pollination को और क्रॉस Pollination को।
सेल्फ Pollination मीन्स स्वपरागण, हिंदी में इसको बोला जाता है, ठीक है, स्वपरागण ही बोलते हैं। इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, it is a transfer of pollen grain. Pollen grain आप समझ गए friends, from anther to stigma, वो सब एज ए डिफिनेशन वही रहेगा, ऑफ सेम फ्लावर और सेम प्लांट, ठीक है। मतलब इसका मतलब ये हुआ फ्रेंड्स कि एक ही प्लांट के अलग अलग पुष्प हो सकते हैं, एक ही प्लांट के अलग अलग पुष्प हो सकते हैं, फ्लावर हो सकता है, या एक ही फ्लावर के एंथर और स्टिग्मा हो सकते हैं। मतलब एक ही पौधे के एंथर से पोलन ग्रेन ट्रांसफर होगा स्टिग्मा तक, ये भी सेल्फ Pollination है। और अगर एक ही प्लांट के अलग अलग फ्लावर है तो भी वो सेल्फ Pollination होगा, और इसको हम लोग ऑटोगैमी भी बोलते हैं। और जनरली किसमें होगा सेल्फ Pollination, आपको देखने को मिलेगा बाइसेक्सुअल plants। तो आपके माइंड में क्वेश्चन अराइज हुआ होगा कि बाइसेक्सुअल फ्लावर क्या होते हैं या बाइसेक्सुअल प्लांट क्या है, तो आप नोट डाउन कर लीजिए अपने कॉपी में फ्रेंड्स। उस फ्लावर को बोलेंगे flower that contain both male and female part in same flower. जैसे देखिए ये है एक फ्लावर है, इसमें क्या है, यहाँ पर आप देखें इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। यहाँ पर एंथर फिलामेंट बनाते हैं, तो क्या ये सेम ही फ्लावर में है, वैसे फ्लावर को हम लोग बाइसेक्सुअल बोलेंगे, और जिसमें आइदर मेल और फीमेल रहेंगे उनको हम लोग यूनिसेक्सुअल फ्लावर बोलते हैं। तो डिस्कस करते हैं नेक्स्ट जो टॉपिक है मेरा, क्रॉस Pollination को। यहाँ पर देख लीजिए सेल्फ Pollination में क्या दिया हुआ है कि ये जो एंथर था, फिर से आप लोग एक बार लास्ट बार रिवाइज कीजिए, एंथर से क्या जा रहा है, पोलन ग्रेन जा रहा है, कहाँ पे जा रहा है, स्टिग्मा तक जा रहा है। और ये फ्लावर क्या है सेम, जैसे सपोज किसी को आप गिफ्ट देते हैं तो लिखते हैं फ्रॉम, जहाँ से गया और किसके लिए जा रहा है, टू। तो उसी प्रकार फ्रॉम क्या जा रहा है, पोलन ग्रेन कहाँ से जा रहा है, एंथर, टू कहाँ पे जा रहा है, स्टिग्मा तक। तो इस तरह से आप इसका डिफिनेशन लिख सकते हैं कि the process in which transfer of pollen grain, pollen grain from anther to stigma in a same flower या in a same plant, that is self pollination. अब जो सेकंड टॉपिक है क्रॉस Pollination, ठीक है, पर परागण भी इसको बोलते हैं, Pollination को हिंदी में परागण बोलते हैं। यहाँ पर देखिए क्या होगा इसका कि transfer of pollen grain from anther to stigma of a different plant of same species, मतलब एक ही जाति के, ठीक है, एक ही वंश के होना चाहिए पौधे, उस पर जाकर ट्रांसफर होंगे। उसको फिगर के माध्यम से हम समझने की कोशिश करते हैं, डायग्राम के माध्यम से। देखिए यहाँ पर क्या है फ्रेंड्स, पूरा समझ में आ रहा होगा, ये वीडियो क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। आप डायग्राम के माध्यम से हेल्प से बिल्कुल इजीली समझ सकते हैं, आपका ये माइंड में डायरेक्ट सेट हो जाएगा, किसी भी प्रकार के रटने की जरूरत आपको नहीं है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर देख पा रहे हैं हम लोग ये क्या है, पोलन ग्रेन है, ये पोलन ग्रेन है। सपोज कीजिए किसी प्रकार का इंसेक्ट इस पर आते हैं सपोज जैसे कि आप हनी भी देखे होंगे तो नेक्टर के लिए डिफरेंट फ्लावर पर आते हैं और उनके ए इसमें लग जाएगा और इसके बाद क्या होंगे कि ये किसी और फ्लावर पर जाएंगे। तो यहाँ से क्या हुआ कि इनका जो पोलन ग्रेन था वो किसी मीडियम के माध्यम से क्या हुआ कि दूसरे फ्लावर तक ट्रांसफर हो रहा है और इसी को तो हम लोग बोलते हैं क्रॉस Pollination, कि ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन। क्या हुआ, transfer of pollen grain from anther to stigma of different flower but same species. ये एक ही स्पीसीज के होंगे लेकिन इनका पोलन ग्रेन दूसरे पौधे पर जाएगा या दूसरे फ्लावर पर जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक जो था लास्ट टॉपिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिससे एग्जाम में रिपीटेड प्रश्न पूछे जाते हैं कि एजेंट ऑफ Pollination, Pollination कैसे होगा, Pollination ये कैसे होता है। तो देखिए इसमें दो अलग-अलग मेथड हैं, एजेंट काम करते हैं, एक होता है बायोटिक एजेंट और एक होता है अबायोटिक एजेंट। और बायोटिक एजेंट में क्या क्या है, बर्ड्स है, इंसेक्ट्स है, बैट है, बहुत सारे हैं, बट आपको तीन आपको यहाँ पर दिया गया है, वाटर है और विंड है। आप देख रहे होंगे कोस्ट में कुछ कुछ लिखा हुआ है, इसका भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जैसे ओरिंथोफिली, ठीक है, ऑर्निथोफिली है, वाटर से हाइड्रोफिली है, विंड के कोस्ट में एनीमोफिली है। तो देखिए यहाँ पर इसका मतलब क्या है पहले समझेंगे हम लोग। ये कहना क्या चाहता है कि ऑर्निथोफिली मतलब आपको पूछ दिया जाएगा what do you mean by ornithophily, तो आप लिख सकते हैं कि pollination take place by the help of bird, जो बर्ड के माध्यम से किया जाएगा ना Pollination, उसको हम लोग बोलेंगे ऑर्निथोफिली। और यहाँ पर है अबायोटिक में आप देख पा रहे हैं हाइड्रोफिली। हाइड्रोफिली मतलब क्या है कि जो वाटर के द्वारा Pollination, वाटर के हेल्प से किया जाएगा उसको हम लोग बोलेंगे हाइड्रोफिली। विंड के हेल्प से जो किया जाएगा उसको हम लोग बोलेंगे एनीमोफिली। क्या बोलेंगे, एनीमोफिली। बैट के द्वारा दा होगा जो, और इसके बाद इंसेक्ट के बाद द्वारा देख लीजिए इंटोमोफिली। ये डिफरेंट मीडियम है किसके हैं, Pollination के। यहाँ पर फिगर के माध्यम से देख लीजिए, फिर एक बार आपके माइंड में सेट करने के लिए दोनों एग्जाम्पल हैं, फिगर और बाय लैंग्वेज में भी है। यहाँ पर देखिए बायोटिक अबायोटिक के लिए क्या है, विंड है और वाटर है। वाटर के लिए क्या था, हाइड्रोफिली। फिर से मेरे साथ बोलिए, वाटर के द्वारा जो Pollination डन किया जाएगा हाइड्रोफिली, विंड के द्वारा जो होगा एनीमोफिली, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ या इसी प्रकार का डेली क्यूज से आप जुड़ना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम में जाएंगे और वहाँ पर सर्च करेंगे क्या, creation world Garhwa, creation world Garhwa, या यहाँ पर देखिए जो लिखा हुआ है गौतम के ट्वेंटी सेवन बिना स्पेस के, वहाँ पर मिलिए और डेली क्यूज कर सकते हैं। साथ में इस वीडियो लेक्चर का पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, ठीक। Thank you. और अगर आप इस फैमिली का हिस्सा बनना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को subscribe कर लें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।